उम्शंती अज स्तारां अठ दोहजार बाईस दिवाणी है बाबा आपदेने मिठे बच्चे बापत्व अनू बेहददा समाचार सुना दे है तुसी हुन सवदर्शन चक्करदारी बनू तो अनू 84 जनमादी सम्रिती विच रेना है अते सबनू ए सम्रिती दिलानी है अज बाबा ने अपने बच्चे नू प्रशन पुछया शिप बाबा दा पहला बच्चा ब्रह्मा नू कहांगे बिष्णू नू नहीं क्यूं अज बाबा दा उत्तर है क्योंकि शिप बाबा ब्रह्मा द्वारे ब्रह्मन संपर्दाय रच दे है जेकर विश्णुनु कहिए ता उना तो भी संपर्दाय पैदा हुनी चाई दी है प्रन्तु उना तो कोई संपर्दाय हुन्दी नहीं विश्णुनु कोई मम्मा बाबा भी नहीं कहांगे ओ जदो लक्ष्मी नरायन दे रूप विच महराजा महराणी हन ता उना नू अपना बच्चा ही मम्मा बाबा केंदे है ब्रह्मा तो ता ब्राम्मन संपर्दाय पैदा हुंदी है गीत आजदा तुमी हो मात पिता बंदू सका तुमी हो ओम शंती बाप बैठ बच्चया नू समझांदे है कि कोई गुरू गुसाई इमें नहीं कह सकता कि मा बाप बैठ बच्चया नू समझांदे है बाप बच्चया नू की समझांगे केडा बाप है एता सिर्फ तुसी जानते हो और किसे सत्ज संग विच इमें नहीं कह सकते पामें बाबा साई, मेहर बाबा कहन दे है, पर ओ लोग तां कुछ भी समझे नहीं है, जो बोलना तुसी जानदे हो, ए बेहदा बाप है, बेहदा समाचार सुना दे है एक हुंदा है हद दा समाचार दूसरा हुंदा है बेहद दा समाचार इस दुनिया विच कोई जान दे ही नहीं बाप कहन दे है तो अनू बेहद दा समाचार सुनादा हां ता तो अनू स्रिस्टी दे आदी मद्य अंत दा ज्यान बुद्धी विच आ जान दा है तुसी जान दे हो ब्रोबर बाप ने अपना प्रिच्य दिता है अते स्रिस्टी चक्कर के में फिर्दा है ओ भी ठीक तरा समझाया है उसनू समझा के असी होर्ना नू समझां दे हां बीज नू परमपिता परमात्मा अते बाप केंदे हां असी हां उना दे बच्चे आत्मामा तुसी बच्चे दी बुद्धी बिच है की असी आत्मामा परमात्मा दी संतान हां परमपिता परमताम बिच रेण वाई है उना नू मूल बतंदा समाचार समझाया है कि में ए सारी म बन दी है, पहला पहला बाप समझांदे है, मैं थोड़ा बाप हाँ, अते मैं परमदां बिच रेंदा हाँ, मैं नो ही नौलेज़ फुल, ब्लिस फुल केंदे है, मैं आके तुसी आत्मानू पवित्रता सुख शान्ती दा वर्सा देंदा हाँ, बच्चियां दी बुद्धी विच ए फिर्दा रेंदा है, असी असल विच कित्थों दे रेंड वाले हाँ, असी सारियां आत्मानू भी अपना पाट बजाणा है, पाट दा राज कोई भी समझ नहीं सकते है, सिर्फ केंदे रेंदे है, पुनर जनम लमागे, आत्मा एन्ने जनम लेंदी है, कोई 84 असी जनम के में लेंदे है, ए बुद्धी विच हुना चाईदा है, बुरोबर असी सतो परदान सी फिर सतो रजो तमो विच आए हाँ, हुन फिर संगम ते असी सतो परदान बन रहे हाँ, ए जरूर तुसी बच्चियां दी बुद्धी विच होवेगा, तांते थो अनू करदारी किहा जन्दा है, एक गलनाता बहुत सहज है, जो बुद्धियां भी समझा सक दिया है, कि बुरोबर असी चरासी जनम लें है, होर कोई तरम बाले मनुख नहीं लेंदे, ए भी समझाना हुना है, हुन असी ब्रामन हाँ, फिर देखता शत्तरिय वैश्य शुदर बन देहां, उंचे ते उंचा है शिब बाबा, ए हुन था डी बुद्धि विच है, इमें आसी पुन्नर जन्म लेंदेहां, पुन्नर जरम नुथा जरूर मनना पे, हुन था नू अपने चरासी जनमा दे पाठ दी समरिती आई है, बुडियां दे लेई वी समझाना बहुत थोनो कोई कताब आदी पड़न दी जरूरत नहीं है, बाबा आखदे ने, बाप ने समझाया है कि तुसी चरासी जनम के में लेंदे हो, तुसी ही देवी देपता सी फिर अठ जनम सत जुग बिच, बारा जनम तरेता बिच, तरे सट जनम द्वापर कल जुग बिच ले, अत ये एक जनम है सब तो उज, ता सहज समझ दे हो न, कुरू खेतर दिया, बुडिया, माता भी समझा दिया है न, कुरू खेतर दा नाम मशहूर है, असल विच ये सारा कर्म खेतर है, ओ कुरू खेतर दा एक पिंड है, ये सारा कर्म दा खेतर है, उस विच हाले लडाई आदी लगी नहीं है तुसी इस सारे कुरु खेतर नो जानते हो बैठनदा एक जगा हुंदा है बाबाने दस्या है इस सारे करम खेतरते रावनदा राज है रावनु नु शारदे ही साड़ देवी इत्थे है रावन दा जन्म भी इत्थे हुंदा है इत्थे ही शिप बाबा दा जन्म हुंदा है इत्थे ही देवी देवता है फिर ओ ही पहले पहले बाम मार्ग विच जन्दे है बाबा भी इत्थे पारत विच ही आंदे है पारत दी बहुत महमा है बाप भी पारत विच ही बैट समझांदे है बच्चे तुसी पंज हजार बरे पहले आदी सनातन देवी देवतात दर्म दे सी राज कर दे सी उना विच पहले नमबर लक्षमी नरायन विश्व दे राज कर दे सी उना नूं पंज हजार बरे हुई उन कोई दुज्जा तरमता हुंदा नहीं ता जो भी राजे होंगे ओ विश्यवदे महाराजन ही कहांगे फिर ए फलाने गाउंदा ए फलाने गाउंदा किहा जांदा है तुसी जानते हो असी विश्यवदा राज लेंदे हां बाप ने समझाया है तुसी जमना दे किनारे राज क कर दे हो ता बुद्धी विच जाद रखना है कि चार जुग अते चार वर्ण है पांचमा ये लीप जुग है जिसनों कोई जानदा नहीं मुनुख है ब्रह्मन तर्म ब्रह्मा मुख वंशावली ब्रह्मन ब्रह्मा कदों आया ता जरूर जदों बाप स्रिस्टी रचन गेतन पहले ब्रह्मन चाहिदे है ये है ड्रेक्ट ब्रह्मा दी मुख वंशावली ब्रह्मा है शिप बाबा दा पहला बच्चा की विश्नों नू भी बच्चा कहांगे नहीं जे कर बच्चा होबे ता उना तो भी संपर्दाय पैदा होबे प्रंतु उना तो ता संपर्दाय पै एक करमपू में है परमपिता परमात्मानों ही आके करम करना कराणा पैंदा है नहीं था आके की कर दे जो इतनी महमा हुंदी है तुसी बेखते हो शिव जन्ती भी गाई होई है पामे विश्नुपुरी लिख्या होई है पर उस बिच कोई गल समझ नहीं अमदी मुख है ही गी तुसी चंगी तरह समझ गे हो कि कि में शिव बाबा आमदे है ब्रह्मा भी जरूर चहीदा है नहीं ब्रह्मा कित्थों आया शुक्षम बतन विच ते संपूरन ब्रह्मा है एक गल विच ही लोकी अटक दे है बाबा आख देने ब्रह्मा तां शुक्षम बतन विच रहके ही कर दे होनगे बाबा बाप समझांदे है जद ए व्यक्त रूप विच है ता इना द्वारे ग्यान दिन्द्या है फिर ए ही ग्यान लेंदे लेंदे फ्रिश्टा बन जन्दे है हून है संपूरन रूप उमें मम्मा तावी है थोड़ा वी इमें संपूरन रूप बन जन्दा है बुढियां बुढियां मातामा सिर्फ इना इनातारन कार्ण की 84 जनम की में लेंदे हैं ये भी समझाया जान्दा है की बाबा कर्म खेतर दे पाट बजान पेज दिन्दे है मुँ तो कुछ बोल दे नहीं है ये भी ड्रामा बढ़या होया है ड्राम में अनुसार हर एकनू अपने अपने समय दे आना है ता बाब बैड समझान दे है की सिरिस्टी दे आदी विच पहले पहले कौन सी फिर अन्त विच कौन है अन्त विच सारी संपरदाय जड़ जड़ी भूत अवस्थानू पाई हुई है बाकी इंज नहीं की परल्य हो जड़ी है फिर शिरी क्रिशन अंगूठा चूसता होया आन्दा है बाब ब्रह्मा द्वारा स्थापना कर दे है नई समपरदाय दी परमपिता परमात्मा इस देवी सिरिस्टी दी रचना के में कर दे है एता तुसी जण दे हो ओ ता क्रिशन नूँ समझ बैठे है तुसी जान दे हो बाप ही पादित पावन है अंत विच ही आणगे पावन बनाण जो कल्प पहले पावन बने सी ओ ही आणगे आके ब्रह्मा ते मुख वंशावरी बनगे अते पुर्शार्थ कर शिबावा तो अपना वर्सा लेंगे रच्चैता नौलजफुल ओ है ना वर्सा बाप तो ही मिल सकदा है दादा नूँ भी उना तो मिलदा है उना दी ही मेहमा गाई जनती है तुमें माता पिता तुमें ब्रोबर सच्चा सुख देने वड़ा ओ है ये भी तुसी जानते हो दुनिया नहीं जान दी जदो रावन राज शुरू हुनदा है ताही दुख शुरू हुनदा है रावन बेस समझ बणा देनदा है बालक विच जदों तक विकारान दी प्रवेश्टा नहीं है ता उना नू महात्मा वर्गा कैंदे है जदो वालक हुनदा है तो लौक एक सवंदी उसनू दुख दी राव दस दे है पहला रा दस दे है कि ता नू शादी करनी है लक्ष्मी नरायनते राम सीता नेवी की शादी नहीं किती थी पर उना नू पता ही नहीं कि उना दा पवित्तर परगती मार्ग सी ए आ पवित्तर परगती मार्ग है उना दा पवित्तर स्वर्ग दे मालिक सी असीता पातित नर्क दे मालिक हां ए ख्याल बुद्धी विच दे हो कि ए पुल गे हो पारत स्वर्ग सी आदिस नातन देवी देपता धर्म सी पवितर सी तां ते आ पवितर आगे चल के उनाद अगे जाके माथा टेक दे सी पातित पावन भाप ही पावन दुनिया दी स्थापना कर दे है ब्रोबर पावन भारत सी हुनता मुख नाड लडाई आदी होवेगी ता जग रचन गे शांती दे लेई मंतर भी ये जब दे है प्रंतु शांती दा अर्थ समझ दे नहीं है है भी बड़ा सहज गौड फादर केंदे है ता बच्चे ठहरे न ओ साड़ा सबदा बाप है ता ब्रदर्स ठहरे न ब्रोबर असी प्रजा प ब्रह्मा दे मुख वंशावली पैन पाई ठहरे सत जुग विच ता मुख वंशावली हुंदे नहीं सिर्फ संगम ते ही मुख वंशावली हूं नल पैन पाई कहां दे है बाप कहन दे है मैं कल्प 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 दे संगम जुग दे सदारन ब्रिद तन विच परवेश कर दा जिस्दा नाम फिर ब्रह्मा रख दे हां जो फिर ज्ञानु धारन करके अव्यक्त संपूरन ब्रह्मा बन दे है ब्रह्मा फिर ओही देवता बन दे है चक्कर लगा के अंत बिच आके शुदर बन दे है फिर ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मन रच दे है बुढियां दे उपर भी ब्राह्मनियां ने मेहनत करनी है बाबाखदे ने 84 जन्व पूरे किते है सच्चे बाबनों याद करोता सच खंड़े मालिक बन जाओगे सच्चा बाबा ही स्वर्ग स्थापन कर दे है कहनते है खोर संग बुद्धी जोग तोड़ो सरकारी नोक्री अठ गंटा कर दे हो उस तो भी ये बहुत उंची कमाई है किते भी जाओ बुद्धी तो एजाद कर दे रणा है तुसी कर्म जोगी है किनना सहज समझन दे है बुद्धी अनों वेक के मैं बहुत खुश हुंदा हां क्योंकि फिर भी साड़ी हम जिन्स है मैं मालिक बना साड़े हम जिन्स ना बन ता ए भी ठीक नहीं बाप है अविनाश्शी ज्यान सर्चन ज्यान इंजेक्शन सत्गुरु दिता अज्यान अनेर विनाश्श थोटे अज्यान दूर हो गया है बुद्धी विच ज्यान आ गया है सब कुछ जानगे हो अच्छा मिठे मिठे सिकिल दे बच्चेयां प्रती मात पिता बाप दादा जाद प्यार अते गुड मॉर्निंग रोहानी बाप दी रोहानी बच्यानू नमस्ते ताड़ना ले मुखसार नमबर एक पर उची कमाई करंदे ले बुद्धी दा जोग होर सब नाणों तोड एक बाप नाण जोड़ना है सच्चे बापनू याद कर सच खंड़ना मालिक बढ़ना है नमबर दूजा जिमें ब्रह्मा बाप ज्यान नूतारन कर संपूरन बढ़न दे है इमें ही बाप समान संपूरन बढ़ना है बरदान है अजदा आटूट निश्चे दे आधारते विजेदा अनुभब करने वाले सदा हर्षित अते निश्चिन्त भव आटूट निश्चे दे आधारते विजेदा अनुभब करने वाले सदा हर्षित अते निश्चिन्त भव निश्चे दी निशान्नी है मनसा बाच्चा कर्मना सबंद संपर्क हर गल विच सहज विजेई जिथे निश्चे अटूट है उत्थे विजेदी पावी टल नहीं सकदी अजेहे निश्चे बुद्धी ही सदा हर्षित अते निश्चिन्त रेंगे किसे भी गल विच एक ही क्यों केमे कैन दी कैना भी चिन्ता दी निशान्नी है निश्चे बुद्धी निश्चिंत आत्मा दा स्लोगन है, जो होया चंगा होया, चंगा है अते चंगा ही होना है, ओ बुराई विच भी चंग्याई दा अनुपब करन गी, चिंता शबदी दी वी अविद्या होवेगी, स्लोगन आजदा, सदा परसन चित रेना है, ता बुद्धी रुपी कंप्यूटर विच फुल स्टॉप दी मत्रा लगाओ, सदा परसन चित रहना है, ता बुद्धी रुपी कंप्यूटर विच फुल स्टॉप दी मत्रा लगाओ, अच्छा, ओम शान्ती